नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज 9 जनवरी 2023 है। आज जो सीटेट का जो सेकंड शिफ्ट का पेपर हुआ है, आज इस वीडियो में हम सामान्य हिंदी के जितने भी क्वेश्चन हैं आज इस वीडियो में करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। साथियों, इससे पहले हम आपके बाल विकास शिक्षा शास्त्र एवं सामाजिक विज्ञान पर वीडियो बना चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाके नीचे देख सकते हैं। और साथियों, आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आइए स्टार्ट करते हैं। सामान्य हिंदी में आपको पहले ही गद्यांश पूछा जाता है, ये आपको पूरा नीचे गद्यांश पढ़ना है, ये आपको पूरा गद्यांश पढ़ना है और आपको इक्यानवे से लेके निन्यानवे तक के क्वेश्चनों के आंसर इसमें से छांट के देने हैं। आइए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन क्या पूछे गए हैं। इसमें इक्यानवे में पूछा गया है, भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था, वाक्य में रेखांकित अंश का भाव है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी अक्षर बहुत सुंदर थे। साथियों, ये सभी हम गद्यांश मैंने पढ़ लिया है, उसमें से आंसर मैं बता रहा हूँ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बानवे। बानवे में पूछा है शॉर्ट हैंड है, शॉर्ट हैंड है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, यानी लिखने की एक शैली। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93, राजपुरुष में समास है, राजपुरुष में समास है। इसका सही आंसर हो जाएगा ये तत्पुरुष समास है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94, 94 में पूछा गया है गांधी जी की बातचीत को शॉर्ट हैंड में क्यों लिखा जाता होगा। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका right answer option number second हो जाएगा, यानी सभी जरूरी बातें नोट करने के लिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95, 95 में पूछा है लेखक में प्रत्यय है, लेखक में प्रत्यय है, लेखक में क्या प्रत्यय है? इसमें है आपका अक, अक यानी इसमें अक जुड़ा हुआ है, प्रत्यय यानी पीछे जुड़ा हुआ है अक, तो अक का कहाँ का आ रहा है? तीसरे में भी आ रहा है और पहले में आ रहा है, इसके पहले और तीसरा दोनों सही होंगे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियानवे, छियानवे में पूछा है भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था, वाक्य में इसके सर्वनाम का प्रयोग किसके लिए हुआ है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। छियानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी महादेव जी के लिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतानवे। सतानवे पूछा है, गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है। क्या कहा जा सकता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। गद्यांश के आधार पर गांधी जी की बातों का लोग सम्मान करते थे। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98। 98 में पूछा है, गांधी जी के सेक्रेटरी के समान सुखनवीस कहाँ मिलना था? कहाँ मिलना था? वाक्य में रेखांकित अंश से तात्पर्य है। खुशनसीब, ये पूछा है खुशनसीब, यानी गांधी जी के सेक्रेटरी के समान खुशनसीब कहाँ मिलना था? वाक्य में रेखांकित अंश से तात्पर्य है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 98 का सही आंसर क्या होगा? 98 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी सुंदर अक्षर लिखने वाला। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 99, इसमें पूछा है गद्यांश में जेट की सी गति से लिखा जाता था, जहां जेट की सी गति से आशय है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी बहुत तीव्र गति से। साथियों, ये गद्यांश के इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक के सभी क्वेश्चन हो गए। अब नीचे आपको एक पद्यांश पूछा जाता है, पद्यांश या गद्यांश पूछा जाता है। ये साथियों दोबारा से रिपीट हो गए हैं सवाल। और ये आपका हंड्रेडवा क्वेश्चन है, हंड्रेड से लेके एक सौ पाँच तक आपको ये पद्यांश पूछा जाएगा, यानी ये आ गया पद्यांश। ये आपका हिंदी में पद्यांश है, ये पूरा पढ़ना है और इसका अर्थ समझना है। इसके अर्थ समझ के आपके 100 से लेकर 105 तक के इसमें से आंसर छांटने हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। सौवां क्वेश्चन है, कविता में खालिस्तान अपना जीवन अर्पित करने की बात की गई है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी दूसरों के कल्याण के लिए, के लिए दूसरों के कल्याण के लिए ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 101। 101 में पूछा गया है, कठिनाइयों के लिए कविता में किस शब्द का प्रयोग किया है? कठिनाइयों के लिए कविता में किस शब्द का प्रयोग किया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, यानी कांटों का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102। इसमें पूछा है, कविता में निरंतर आगे बढ़ने की बात किस वाक्यांश में कही गई है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 102 का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी कैसा इत अब। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103। 103 में पूछा है, जीवन को जलाने गलाने का भाव है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 103 का सही आंसर क्या होगा? 103 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी अथक परिश्रम करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104। 104 में पूछा है, इति का विलोम शब्द है। इति का विलोम शब्द है। इति का विलोम शब्द ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी अथ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105। 105 में पूछा गया है, पावस का अर्थ है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 105 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी वृष्टि। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106 देखते हैं। ये साथियों आपके 105 दोबारा से रिपीट क्वेश्चन है। 106वां क्वेश्चन है, कक्षा में विद्यार्थी विषय वस्तु को समझ जानने हैं, समझ जाते हैं, किंतु वे किसी चर्चा में भाग नहीं लेते हैं, उन्हें भाषा की कौन सी कठिनाइयां हैं? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 106 का सही आंसर क्या होगा? 106 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी अभिव्यक्ति संबंधी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107। 107 में पूछा है, कक्षा में शिक्षक शब्दों या चित्रों के माध्यम से संप्रेषण कर रहे हैं, इस स्थिति में विद्यार्थियों को किस श्रेणी में रखेंगे? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 107 का ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी संकेत समझने वाले। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108। 108 में पूछा है, विद्यार्थियों के लेखन के संरचनात्मक मूल्यांकन में क्या होना आवश्यक है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 108 का सही आंसर क्या होगा?
108 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी विद्यार्थी द्वारा संकेतों के उपयुक्त अर्थ प्रतिपादित करने तथा प्राप्त उद्देश्य के सोपान पर टिप्पणी करनी चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109। 109 में पूछा है, बच्चे में अंतर्निहित जन्मजात क्षमता होती है जो उन्हें भाषा के पैटर्न को खोजने में मदद करती है। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत इस कथन का समर्थन करता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 109 का सही आंसर क्या होगा? 109 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी सहजतावादी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110। 110 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा भाषाई अभिव्यक्ति का विकास विकास नहीं हो सकता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 110 का सही आंसर क्या होगा? 110 का ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी स्थानिक मान को समझने में कठिनाइयों का होना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111। 111 में पूछा है, सूची फर्स्ट भाषाई घटक तथा सूची सेकंड भाषाई घटकों की व्याख्या का सही मिलान करें। ये आपको एक दो तीन चार रोमन गिनती में दे रखे हैं, ये आपको सही मिलान करना है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 111 का सही आंसर क्या होगा? 111 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी फर्स्ट का बी, सेकंड का सी। फर्स्ट का बी यानी ध्वनि विज्ञान हो जाएगी, ध्वना ध्वन्यात्मक भाषण के क्रम तथा संरचना के नियमों को संदर्भित करता है। और आपका सेकंड हो जाएगा सी से, यानी ये आपका सी से हो जाएगा, यानी अर्थ विज्ञान है। संप्रतियों के प्रस्तुतिकरण में शब्द तथा शब्दों के समायोजन को रेखांकित करता है। और नीचे आपका थर्ड है डी से, यानी ये आपका वाक्य विन्यास, ये हो जाएगा आपके वाक्यों के बनने में शब्दों के प्रयोग के नियमों को बताता है। और आपका ये फोर्थ फोर्थ हो जाएगा ई से, यानी शब्द संरचना, शब्द संरचना ई से हो जाएगी, यानी व्याकरणिक चिन्हों का प्रयोग संख्या, काल, केस, व्यक्ति, लिंग, सक्रिय या निष्क्रिय, आवाज और अन्य अर्थों को दर्शाने में किया जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112।
112 में पूछा है, एक डेढ़ से ढाई वर्ष के बीच के बच्चों की शताब्द शब्दावली जब सौ, जब 200 से 250 शब्दों और दो शब्दों के उच्चारण तक पहुंचती है तब उसे खालिस्तान कहा जाता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 112 का सही आंसर क्या होगा? 112 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी टेलीग्राफिक भाषा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113। 113 में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भाषा के विकास को बढ़ावा नहीं देता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 113 का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी सामाजिक वर्गीकरण हेतु भाषा का प्रयोग करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114। 114 में पूछा है, भाषा अधिगम अभ्यास और पुनर्वलन की सहायता से स्वतः स्फूर्त तरीके से होता है, यह सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 114 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी व्यवहारवादिता, व्यवहारवादी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115। 115 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सी एक गहन पठन की विशेषता मानी जा सकती है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। 115 का सही आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी प्रवाहपूर्ण पढ़ने के लिए रुचिकर बड़ी बड़ी पाठ्य सामग्रियों को शामिल किया जाना चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116। 116 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम भाषा कौशल है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 116 का सही आंसर क्या होगा? 116 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी बोलचाल की भाषा जो सुनते तथा बोलते हैं के प्रति समझ बनाने की योग्यता। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117 है। 117 में पूछा है, कक्षा में द्वितीय भाषा के शिक्षण के दौरान शिक्षक द्वारा अवबोधात्मकता के लिए सहारा देना में क्या सम्मिलित है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 117 का सही आंसर क्या होगा? 117 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी चेष्टाएं करना तथा मुख के भावों का प्रयोग करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118। 118 में पूछा है, विद्यालय में बच्चों विद्यालय में बच्चे को अपने घर की भाषा प्रयोग करने से मना करना इसके अधिगम के लिए क्यों हानिकारक है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है।
क्वेश्चन नंबर 118 का सही आंसर क्या होगा? 118 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी इससे विद्यार्थी स्वयं को हाशिए पर महसूस कर सकते हैं तथा कक्षा में स्वयं को खोया हुआ महसूस करते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119। 119 में पूछा है, जब द्विभाषी, जब द्विभाषी और बहुभाषी लोग अपनी बहुभाषी तथा द्विभाषी दुनिया में प्रयुक्त भाषाओं का अर्थ समझने के लिए विविध प्रकार के तर्कमूलक तरीकों का प्रयोग करते हैं, तब यह स्थिति क्या कहलाती है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 119 का सही आंसर क्या होगा? 119 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी एक भाषा से दूसरी भाषा में चले जाना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120। 120 में पूछा है, किसे मातृभाषा पर आधारित बहुभाषिकता कहेंगे? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। 120 का सही आंसर क्या होगा? 120 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी शिक्षार्थी अपनी विद्यालयी शिक्षा मातृभाषा में आरंभ करते हैं और उसमें और अधिक कम से कम दो भाषाएं जोड़ते हैं। इसका ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। साथियों, हिंदी के सभी क्वेश्चन इस वीडियो में कंप्लीट हो चुके हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच पाए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।